हेलो दोस्तों, फाइनली हमें जिस बाइक का काफ़ी लंबे टाइम से इंतज़ार था उस बाइक को आज लॉन्च कर दिया गया है। जी दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Yamaha की आर वन फाइव एस को। आज इसको ऑफिशियली लॉन्च कर दिया गया है, बट मैं अभी जो इसका वीडियो बना रहा हूँ ये रिसेंट ही लॉन्च हुई है, तो इसका जो ऑफिशियल ट्रेलर है वो अभी आउट नहीं हुआ है, बट इसका जो इमेज है वो आउट हो चुके हैं, बाकी डिटेल्स प्राइस वगैरह सब कुछ आउट हो गया है। तो आपको इस वीडियो में सारा कुछ डिटेल्स जानने को मिल जाएगा। साथ ही हम इस वीडियो में बात करेंगे कि ये कितनी सस्ती हुई है, क्योंकि इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाया हुआ था उसमें मैंने बताया था कि ये जो आर वन फाइव एस है ये आर वन फाइव वी फोर से और आर वन फाइव एम से ये चीपर होने वाली, सस्ती होने वाली है। तो कितना सस्ती है, कितना इसका एक्स शोरूम प्राइस है, सारा कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। साथ ही इसमें सबसे पहले मैं आपको बता दूं, लुक देखें तो आप आर वन फाइव वी थ्री जो है बिल्कुल सेम लुक रखा गया है। लुक वाइज आपको कोई चेंज यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। तो अगर आप न्यू लुक की उम्मीद कर रहे थे तो वो यहाँ पे आप थोड़ा सा नाराज़ हो सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको ओल्ड वाला ही लुक देखने को मिलता है जो कि अभी करंट वी फोर में, वी थ्री में चल रहा है। और सेकंड इसका अगर बात करें फीचर के बारे में तो उससे पहले मैं बता दूं ये चीपर है, तो इसमें जो फीचर है वो काफ़ी फीचर इसमें से है रिमूव कर दिए गए, हटा दिए गए हैं, जो कि आपको आर वन फाइव एस में देखने को नहीं मिलता है। सबसे पहले आपको ट्रैक्शन कंट्रोल जो कि बड़ा चेंज इसमें है वो इसमें आपको देखने को नहीं मिलता है, तो ट्रैक्शन कंट्रोल इसमें देखने को नहीं मिलता है। तो उससे पहले फीचर के बारे में बात करने से पहले हम इसके प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि प्राइस मेंशन करता है, क्योंकि ये प्राइस की वजह से ही आर वन फाइव एस को लॉन्च किया गया है, क्योंकि ये चीपर है R one V R one five V four से और आर वन एम से। तो कितनी ये सस्ती पड़ती है उसके बारे में हम जान लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं इसका एक्स शोरूम जो प्राइस है वो बता देता हूँ। इसका आर वन फाइव एस का एक्स शोरूम जो प्राइस है वो एक लाख संतावन हज़ार छः सौ रुपये में इसको लॉन्च कर दिया गया है। साथ ही अगर इसके बात करें टॉप मॉडल में तो ये जो आर वन फाइव वी फोर था उसका जो स्टार्टिंग प्राइस है वो एक लाख इकहत्तर हज़ार है। तो उससे आपको जो नया वाला आर वन फाइव एस है वो तेरह हज़ार दो सौ रुपये सस्ती पड़ती है। और आर वन फाइव एम जो टॉप मॉडल में अगर आप देखें तो ये एक लाख तिरासी हज़ार के आसपास में जाती है। तो उससे अगर हम कंपेयर करें आर वन फाइव एस को तो ये लगभग आपको छब्बीस हज़ार रुपये सस्ती पड़ती है। तो यहाँ पे आपको छब्बीस हज़ार रुपये आप मान के चले कि अगर आपका बजट नहीं हो रहा था आर वन फाइव एम लेने का, तो यहाँ पे आप आर वन फाइव एस को ले सकते हैं, क्योंकि उससे ये छब्बीस हज़ार रुपये सस्ती है। साथ ही इसके इंजन के बारे में बात करें तो इंजन बिल्कुल सेम रखा गया है। इंजन में भी आपको कोई चेंज देखने को नहीं मिलता है। सेम इंजन रखा गया है एक सौ पचपन सीसी का, four stroke liquid cool S O S C four valve वाला ही, जिसमें आपको दस हज़ार आर पी एम पे eighteen point six P S का पावर मिल जाता है और आठ हज़ार पाँच सौ आर पी एम पे फोर्टीन पॉइंट वन न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है। साथ ही इसमें आपको same six speed gear box देखने को मिलेगा। साथ ही इसमें इसमें जो फीचर है उसके बारे में बात करें तो इसमें आपको multi functional L C D instrument console देखने को मिल जाता है। साथ ही इसमें गियर शिफ्ट इंडिकेटर भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा इसमें आपको डुअल चैनल एबीएस देखने को मिल जाता है। इसके अलावा सेम आपको इसमें असिस्ट एंड स्लिपर क्लच और side stand with engine cut off switch के साथ देखने को मिलता है। ये बाइक डेल्टा डेल्टा बॉक्स फ्रेम पे बनी हुई है, अल्यूमिनियम स्विंग पे बनी हुई है। साथ ही इसमें जो रियर टायर है उसको काफ़ी वाइड रखा गया है, एक सौ चालीस बाई सत्रह सत्रह सेक्शन के आपको ट्यूबलेस रेडियल टायर देखने को मिल जाते हैं। इसमें अगर और भी आ, कुछ और डिटेल्स में बात करें तो इसमें आपको डुअल हॉर्न सेटअप देखने को मिल जाता है। कलर के बारे में बात करें तो इसमें आपको सिंगल कलर ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि रेसिंग ब्लू, जो कि Yamaha की जो ब्लू कलर कंपलसरी वो आपको सिर्फ देखने को मिलता है। बड़ा चेंज यहाँ पे आपको एक ये देखने को मिलेगा, इसका जो सीट है यहाँ पे आप देखेंगे कि एक सिंगल सीट पीस में इसको दिया गया है, जो कि थोड़ा सा कंफर्टेबल इस बार लग सकता है। बट ये राइड करने के बाद ही पता चलेगा। बट जो यूनिबॉडी सीट दिया गया है, मतलब एक सेपरेट एक सिंगल सीट ही आपको इसमें देखने को मिलता है। तो ये थे इसके कुछ आ, मतलब क्विक से बेसिक से इसके डिटेल्स की ये चीज़ें आपको इस बाइक में देखने को मिलती है। तो आप मुझे बताएँ कि आपको ये फीचर कैसा लगता है, क्योंकि ये नॉर्मल सा फीचर इसमें दिया गया है, ज़्यादा कुछ इसमें आपको फीचर नहीं दिया गया है, इसके वजह से ही इसका जो प्राइस है वो कम रखा गया है। और भी इसका जो शोरूम पे मैं जाके इसका वर्क अराउंड वीडियो जल्दी लाने की कोशिश करूँगा। चलिए देखते हैं कि क्या कुछ ये कब तक शोरूम में आ जाता है और इसका ट्रेलर कब तक आता है। तो मैं इसका जो ट्रेलर आएगा उसको अपलोड कर दूंगा। अभी आपने जो ट्रेलर देखा है ये आर वन फाइव वी फोर और आर वन एम जब लॉन्च हुआ था उसका ही ट्रेलर ये आपने देखा है। तो ये मैंने छोटा सा क्विक से एक आपको फिगर बता दिया कि क्या कुछ आपको मिल रहा है, प्राइस, कलर और भी जो फीचर है वो मैंने आपको बता दिया है जल्दी से। तो आप मुझे बताएं कि आपको इस बाइक में क्या कुछ खास और होना चाहिए था, क्या आप इसको लेना चाह रहे हैं, क्या आपको ये प्राइस सही लगा है? क्योंकि अगर आप प्राइस देखें तो एक लाख संतानवे हज़ार छः सौ रुपये, मतलब मान के चलिए कि एक लाख अंठावन हज़ार रुपये। तो इसका जो ऑन रोड है ये भी लगभग आपको पड़ जाएगा एक लाख सत्तर हज़ार, एक लाख अस्सी हज़ार ऑन रोड के आसपास में ये आ जाएगा। तो आप मुझे बताएं क्या ये आपके लिए बेहतर है या Yamaha को और भी प्राइस कम करना चाहिए था। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए RIDE WITH BIKE.